और यार ये नेट ना गलत सीन करने वाला है बिल्कुल।
पीछे होंगे यार ये रिच के नीचे ऐसे लग रहा है।
तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू इंटेंस पबजी दो मोबाइल गेम प्ले वीडियो में, जिसमें गलत सीन दबा दबा के होंगे। और देखो पबजी के साथ साथ मेरे साथ ये भी गलत सीन चल रहा है कि भैया जुकाम हो चुका है। ठीक है, धूप भैया दबा दबा के लग रही है, गर्मी का मौसम आ चुका है, लेकिन मुझे नहीं पता क्यों मुझे जुकाम हो चुका है। खैर वो सब छोड़ा यार, ये सब तो चलता रहता है। फिलहाल हम जोर जा रखे हैं और अपने को महँगी गने मिल चुकी हैं। और यहाँ पे दो टीमें आपस में लड़ रही होती हैं तो मैं अंधा रस करता हूं।
नॉक था बे बंदा पीछे भी इधर है।
तो यही फायदा होता है यार, अगर आपको जल्दी गन मिल जाए तो आप आराम से हलवे की तरह निहत्ते बंदे पेल सकते हो। खैर आगे वाले बंदे निहत्ते नहीं होंगे। और ये पीछे से तीसरी स्क्वाड का बंदा हम पे गोलियां पेल रहा होता है, ठीक है। यहाँ पे हम तीन स्क्वाड पहले ही होते हैं, ये निहत्ते बंदे और वो बंदे जिन्होंने इस निहत्ते बंदों को इधर पे भगाया, और मैं जिन जो इनकी पेटी बना देता हूं। और उतने में ही एक चौथी टीम का बंदा दूर से गोलियां पेल रहा होता है। खैर उसको नॉक कर दिया तो भाई रिवाइव वगैरह होंगे, जो भी सीन होंगे भाई के साथ। लेकिन अब तैयार हो जाओ क्योंकि अब चार बंदे रस करते हैं, आगे से पीछे से दोनों जगह से करते हैं। और यार कलच कुलच दबा के होगा यहाँ पे बिल्कुल। अब पहले मैंने सोचा था यार बंदा ओपन से चौड़ में रस कर रहा है तो क्यों ना मैं उसकी पेटी बना दूं। यार बाद में पता चलता है कि उसके बाकी टीममेट कवर फायर दे रहे होते, कहते यार भगा दिया मुझे यहां से। और अब ये लोग पास आ गए हैं तो यार अंदर घुस के पेलने की कोशिश करेंगे।
ओपी।
और मुझे खुद नहीं पता क्यों, लेकिन हम अभी भी जिंदा हैं। ठीक है, पहले ये आते हैं बंदे भैया चौड़ में, मुझे लगता है यार एक आध बंदे होंगे, गन फाइट इनकी पहली हो चुकी होती है भाई, एक आध का तो पता नहीं, चार बंदे जरूर होते हैं और चारों के चारों अंदर घुस के अंधी फायरिंग देते हैं। और मेरे पे सिर्फ और सिर्फ एम सोलह एच आर होती है, है ना, क्योंकि यार ए के एम की गोली अंधा चला के मैं बर्बाद कर देता हूं। और देखो अगर मैं ड्रॉप शॉट नहीं पेलता ना, अगर मैं रिलोड करते टाइम नहीं लेटता तो हम कद्दू भी जिंदा नहीं होते, अभी अभी दूसरा मैच खेल रहे होते या लॉबी में बकवास कर रहे होते। खैर यहाँ पे बच गए तो भाई लोग यार इस कलच के लिए लाइक लुक पेल देना। और अब उस टीम की बारी है जो कि हमें पीछे से गोलियां पेल रही थी, है ना। तब तक मैं इन्हें पेलता हूं, आप लाइक के बटन को नीले कंटेनर की तरह पेल के नीला कर दो बिल्कुल।
तो देखो यहाँ पे दिक्कत ये हो चुकी है कि बंदे लोग कंटेनरों में आ चुके हैं, है ना। ये भूल भुलैया होती है, कौन कहाँ से निकल के मारेगा कद्दू नहीं पता होता।
यहाँ से आ गया
और यहाँ पे मैं दोबारा वही हरकत कर रहा होता हूँ, एक एम की गोलियाँ बर्बाद कर रहा होता हूँ। और यहाँ पे मैं मजे से गोलियाँ पेल के गोली बर्बाद कर रहा होता हूँ और उतने में ही मेरे टीममेट के कोई एम सात छह दो चिपका देता है।
एक मेरा पानी
और इन तीनों बंदों को मैं बगैर एक भी गोली खाए पेल देता हूं। ठीक है, अब ये चीज कैसे हुई यार मुझे कद्दू नहीं पता, मतलब सही है यार, किस्मत तगड़ी चल रही है। तो मैं धैड़ पैड़ इधर पे आता हूं, अपने टीममेट को रिवाइव देता हूं। जॉर्ज खाली हो चुका है, या तो हमें ऐसा लग रहा है कि जॉर्ज खाली हो चुका है। खैर जो भी सीन हो हम लोग यहां से भग लेते, क्योंकि यार और रिस्क नहीं लेना मुझे, बड़ी मुश्किल से बचे हैं। दो दो बार क्लच करना पड़ा तब जाके यहाँ पे जिंदा बचे हैं यार, क्लच नहीं होता तो पेटी बनी होती। खैर यहाँ पे जितनी भी जो भी सस्ती लूट होती है उसे मैं उठाता हूं और निकल लेता हूं। खैर वहां से मैं जोर से निकल ही रहा होता हूं, मेरे दिमाग में एक ही चीज होती है कि यार गाड़ी नहीं मिली, बग्गी पे मुझे कद्दू भी भरोसा नहीं है। और जब मैं ये सोच ही रहा होता हूं उतने में ही हमारे भाई हमारे लिए गाड़ी लेके आ जाते हैं बिल्कुल मुंह के सामने, है ना। मतलब सही है यार, भला हो बंदे का भाई, गाड़ी की जरूरत थी, गाड़ी ले आए भाई हमारे पे। और भाई ने अपनी पेटी भी बनवा ली, तो यार गाड़ी भी मिल गई, एक किल भी मिल गई, तो और क्या चाहिए जिंदगी में। और देखो ये गन मैं ज्यादा नहीं उठा था, इस बार उठाई है एम टू फोर नाइन। और यार जब भी उठाता हूं ना गलत ही सीन होते कतई। और यहाँ पे तुम्हारे भाई ने सिर्फ और सिर्फ 9 सेकंड में, हाँ मैंने गिना है, मैं कतई ढीठ हूं, सिर्फ 9 सेकंड में पूरी स्क्वाड निपटा दी। ठीक है, ये बंदे क्या कर रहे थे, ड्रॉप को देख रहे थे कि भाई बंदे किधर हैं। हम ड्रॉप लेके निकल चुके थे, ड्रॉप में मेरी एम टू फोर नाइन और यार 100 गोली हलवा नहीं होती यार। और इस गन का डैमेज भी काफी तगड़ा है, मतलब ग्रोजा के लेवल पे कद्दू भी नहीं है, लेकिन भाई मजा आ जाता है यार, कतई जहर डैमेज है इसका भी। खैर उसके बाद मैं इधर पे जा रहा होता हूं और पोचन की में बंदे मिल जाते हैं हमें।
आ गया आ गया
और यहाँ पे कंफ्यूजन कतई अलग लेवल पे थी। ठीक है, मैं ये सोच रहा था कि भाई करूं तो क्या करूं, क्या मुझे गाड़ी फोड़ देनी चाहिए या बंदे नॉक करने चाहिए। ठीक है, तो गाड़ी तो कद्दू भी नहीं फूटी, बंदे नॉक हुए, बस दो ही और दो बंदे बाकी हैं।
Enemies ahead.
अब जब मैं पहले बंदे को नोक करता हूँ, मुझे लगता है यार बचने के लिए कूद रहा होगा बंदा। और जब मैं दूसरे बंदे पे स्कोप खोलता हूँ यार, पता चलता है ये तो अपने ही बंदे हैं, मिलने के लिए आ रखे हैं। तो मैं थोड़ा पास जाता हूँ, भाई माइक नहीं खोलते, पता नहीं क्यों इनका नेट कतई सस्ता चल रहा होता है। तो मैं बोलता हूँ भैया ठीक यार रिवाइव वगैरह दो, अपन लोग निकल लेते हैं यहाँ से। तो मैं भाई यहाँ से गाड़ी उठाता हूँ और वहाँ पे जाता हूँ जहाँ पे किल कुल मिले। और टेंशन मतलब भाई मिलेंगे, बाद में भी मिलेंगे हमें। तो यहाँ पे फ्लेयर वगैरह चल रखी होती है, ड्रॉप की गने है मेरे पे, लेकिन लालच कभी नहीं बढ़ती। तो हाँ दोबारा से मैं ड्रॉप और किल लेने इधर पे आता हूँ और यहाँ पे दो तीन स्क्वाड आपस में लड़ रही होती है, तो अपने मजे आएँगे बिल्कुल। और यहाँ पे ना यार बंदों की कमी नहीं है, क्योंकि हमें मिला के टोटल चार स्क्वाड है यहाँ पे।
की सूट में।
Enemies ahead!
वहाँ के साइड है। मार दे रहा है उसको।
अब देखो वो दो स्क्वाड वहाँ पे आपस में लड़ रही है, ठीक है। मैं बिल्कुल नहीं जाऊँगा वहाँ पे, क्योंकि यार जोन भैया आ गए हैं और जोन भैया डंडे पे लेंगे। और इतने में ही मुझे भी गोलियाँ पड़ती है, तो मैं डेड पैड पेड़ पे आ जाता हूँ। एक टाइम के लिए सोच रहा था यार आगे जाके देख लूँ, लेकिन ये लोग गोली चला देते हैं मेरे पे। और यार सही बता रहा हूँ, एक टाइम ऐसा था कि भाई बोट आते थे ना तो अच्छा लगता था कि भैया आज तो केडी बड़ा के रहेगा तुम्हारा, भाई बोट की पेटी बनाओ। अब यार बोट तभी आते जब फाइट चली है कतई इंटेंस, तो इसकी बोट की पेटी बनाता हूँ और मैं वापस अपने काम पे लग जाता हूँ। तो देखो जोन भैया आ गए हैं, उन आगे बंदों को भी पता है कि यार जोन भाई से पंगा यार पेटी बनती है ज्यादातर, तो वो लोग भी गाड़ी भगा के निकल रहे हैं। मैं सामने समोक वगैरह बना लेता हूँ, क्योंकि यार एमओ की ऐसी तैसी हो चुकी है, मतलब एम टू फोर नाइन में सौ गोली गायब हो जाती है, पता भी नहीं चलता। तो यहाँ पे लूट लाट करते हैं, उसके बाद आपको पता है कहाँ पे जाने वाले हैं, रोजॉक की पहाड़ी पे, है ना। और हाँ भाई लोग, तुम्हारा भाई अभी पोको का गिव अवे कर रहा है और वहां पे डेली स्ट्रीम वगैरह करता हूं मैं रियो टीवी पे। तो हाँ अगर आपको पोको के गिव अवे में हिस्सा लेना है तो यार फॉलो करना मत भूलना भाई को रियो टीवी पे, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा बिल्कुल टॉप में। आओ यार खेलो और साथ में खेलेंगे बिल्कुल, और पोको भी जीत सकते हो आप, तो दिक्कत किधर है। तो यहाँ पे मैं आ जाता हूँ, गाड़ी गोड़ी पलट गई है और अब गलत सीन होने वाले हैं।
अब यार यहाँ पे या तो मैं ही नशे करके बैठा हूँ या तो ये बंदा ये ये लकड़ी के फट्टे के आर पार चला गया भाई। बहुत ही बढ़िया यार, मतलब क्या ही बताऊँ। सोचो यहाँ पे कहीं फाइट फुट चल रही होती, बंदा आर पार जाके नीचे चल जाता और उसकी पेटी बनती यार, क्या ही दुख होता। और मैं भाई ढूँढने की कोशिश भी नहीं करता उसे।
अबे
और यार इस टीम ना, ये टीम अलग लेवल पे खेल रही थी, ठीक है। ये दो बंदे इस टावर पे बैठे पड़े थे कि भाई कोई आएगा तो मैं बताऊँगा, और इनका एक टीममेट नीचे घरों पे कैंपिंग कर रहा था, बहुत अलग।
यार मैं पीटी दे रखी है।
और यहाँ पे हमारे भाई की पेटी बनते बनते बच जाती है, ठीक है। मतलब भाई भग के दोबारा से कूद के हमसे दोबारा मिलने आ रहे होते हैं, जो कि काफी सही है। लेकिन यार ऐसे ओपन से आओगे भाई तो सीधा पेटी बनेगी। मैं खुद बनाने वाला था, फिर देखता हूँ भैया कूद रहा है, गोली के बटन से हाथ हटाओ। खैर उसके बाद अपन लोग इधर पे आ जाते हैं, क्योंकि यार गोली का अकाल पड़ा है, गोली की कमी पड़ी होती है मेरे पे। तो यहाँ से पांच की एमओ लूटता हूँ और ऊपर पहाड़ी पे बंदे आ जाते हैं।
यहाँ
अब पहाड़ी पे कितने बंदे हैं हमें कद्दू भी नहीं पता, मुझे इतना पता है कि भाई एक बंदे को डेड पे डैमेज दिया है, तो यही टाइम है भगने का, क्योंकि यार मैं इस सस्ते एक सटोरी घर पे रहना नहीं चाहता बिल्कुल।
अबे घर के ऊपर भी बंदा है।
अब वहाँ आगे एक बंदे को नॉक करता हूँ, यहाँ घर पे भी पता चलता है कि एक बंदा बैठा है जो कि अपना ही भाई है।
एक वाला इसके अरे
अब पहाड़ी के बंदों के एक बंदे की मैं पेटी तो बना देता हूँ, दूसरे बंदे को काफी डैमेज देता हूँ, वो पेड़ के पीछे आ चुका है। और यार मेरी फट रही होती है क्योंकि बगल से फुटी स्टेप आ रहे होते यार, कब क्या गलत सीन हो जाए क्या पता। तो देखो अगर हम लोग मिलके पेलते हैं ना बंदों को, ठीक है, तो ये हो जाएगी भैया टीमिंग और कतई बैन बून हो सकते हैं। तो मैं बोलता हूँ भाई आप गोली मत चलाओ, हमें करने दो सीन।
लेफ़्ट वाले लेफ़्ट वाले ना। तो बाइक।
अब यार यहाँ पे मैं बहाना नहीं दूँगा, आप खुद देखो स्लो मोशन में मैंने गोली चलाई, पीक हटाया, वापस गया और वापस आके नॉक, ठीक है। अब ये क्या है क्यों है यार मैं पूछना भी नहीं चाहूँगा, क्योंकि ये होता रहता है, ये सीन होते रहते हैं, ठीक है। अब ये नेट की वजह से है, ये गेम की वजह से यार मुझे कद्दू भी नहीं पता। खैर यहाँ पे हेलमेट की मेरी ऐसी तैसी हो गई है, लेकिन इससे एक बात बढ़िया हो जाती है, वो ये है कि यार पहाड़ पे जो बंदे बैठे थे आखिरकार आखिरकार आके अपने पे रस कर देते हैं नीचे की साइड। तो ये लोग बगल वाले घर घुर में आ गए हैं ना, ये सिंगल सटोरी पड़े हैं घर यहाँ पे सस्ते, उन पे आके बैठ चुके हैं ये लोग। और देखो यार जब भी भैया घर पे रस करते तो सबसे पहले क्या किया जाता है, कतई नेट नूट खींच के पेटियाँ बनाने की कोशिश करी जाती है। तो हाँ यहाँ पे भी वही होगा।
लेकिन इस बार उनके साथ गलत सीन होंगे।
नॉक हुआ। अबे वो मर गया मर गया उसने नेट कर
अब यहाँ पे जो बंदा दीवार के पास से नेट खींच रहा होता है ना, मैं उसे that pad M two four nine से नॉक करता हूँ और यार उसका नेट उसी पे पड़ जाता है।
नेट करें
और यार इस बंदे को देख के ना बहुत बुरा लगा मुझे, मतलब हँसी आई लेकिन हाँ बुरा भी लगा भाई के लिए। बंदा मेरे पे प्री फायर अंधा देता है, मैं भी ढीठ ना मैं मौली कैंसिल करता हूँ ना मैं लेटता हूँ, मैं बैठा रहता हूँ कवर पे। भाई प्री फायर बंद करते मैं धैड़ पैड़ जलती बोतल में आग घर पे फेंक देता हूँ। और यार इसीलिए मैं कहता हूँ कि वो जो घर है ना भाई, वो जो सस्ते घर है बगल में यार, वो किसी काम के नहीं है। तो बंदा जलते हुए भगता है आगे, ओपन में भगता है तो यार पेल देता हूं मैं उसे। खैर अब देखो यहाँ पे टोटल छह बंदे बाकी हैं और मेरी सस्ती मैथ के हिसाब से यार हम दो को मिलाएं और एक हमारे ये भाई जो कि गोली नहीं चला रहे हैं उन्हें मिलाए तो बस तीन बंदे बाकी होने चाहिए, और जो कि तीनों के तीन बंदे आगे वाले घरों में बैठे हैं। ठीक है, ये हमें बहुत देर से परेशान कर रहे होते हैं। मैं यहाँ आगे पहाड़ वाले बंदों से लड़ रहा होता हूँ, ये पीछे से कोई डीपी चलाया जाता है। ठीक है, मैं आगे गोली चला रहा हूँ, पीछे से डीपी पड़ रही है, मेरे टीममेट की गोली पड़ती है, पता नहीं क्या क्या होता है। लेकिन यार अब आखिरकार हम लोग इनसे फाइट ले सकते हैं। तो देखो वो लोग भी ढीठ होते हैं, हम तो यार है ही ढीठ, पैदा होते ही ढीठ पैदा हुए थे, तो वो लोग भी रस नहीं करते जब तक जोन नहीं आता। तो हाँ जोन भैया आ चुके हैं, वो लोग पास वाले घर में घुसते रहते हैं और आखिरकार जोन बहुत छोटा होगा और गलत सीन शुरू होंगे बहुत ही जल्द।
क्या आता है?
तो देखो वो लोग धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहे हैं, है ना। उस घर से इस घर में आए, अब आगे वाले घर में आ चुके हैं। अब ये जो रिज रुज है सस्ती सी आगे, इस पे आ जाएंगे कुछ बंदे। और यार आपको भी पता है, मेरे को भी पता है, अपने पे जोन कद्दू भी नहीं बनेगा, है ना, क्योंकि ऐसा बहुत ही कम होता है, क्योंकि यार ज्यादातर टाइम अपने को घुस के ही पेलना पड़ता है। तो इस मैच में भी वही सीन होंगे।
हम्म हम्म।
और काफी टाइम बाद आखिरकार मैं अपना आधा बदला ले पाता हूं। ठीक है, ये बंदा न जाने कब से डीपी चला रहा था भाई, हम पे भी चला रहा था, पहाड़ के बंदों पे भी चला रहा था। तो भाई अभी थोड़ी देर के लिए, लगभग 10 सेकंड के लिए शांति से बैठेंगे, है ना। रिवाइव दिया जा रहा होगा भाई को। खैर एक ये जो नेड आया, ये वो बंदा कर रहा है जो सामने वाली रिच पे आके बैठ चुका है बिल्कुल। और यहाँ पे मुझे ठीक से नहीं पता कि यार मुझे आगे जाना चाहिए कि नहीं, क्योंकि यार उस बंदे ने एक नेट किया है तो यार भाई पे बाकी नेट भी जरूर होंगे।
अबे किसी के मारे रिस किसी का
और वो बंदा जो रिच पे बैठा था उसी की तरह हमारे ये भाई भी बनना चाह रहे थे, तो वहाँ भगते हुए आते हैं, भगते हुए नॉक कर दिया। और यार ये नेट ना कुछ भी नहीं उखाड़ पाएगा, लेकिन ढीठ होने के कारण मैं बाकी के नेट भी उठा के आगे पटकूंगा, है ना। मुझे भी पता है नहीं फटेगा, ज्यादातर टाइम नहीं फटता है, सौ में से डेढ़ सौ बार मेरे नेट फटते हैं लेकिन बंदे नहीं फटते उसके साथ। लेकिन क्योंकि तुम्हारा भाई ढीठ है तो मैं खींचता हूं एक और नेट, और यार ये नेट ना गलत सीन करने वाला है बिल्कुल।
पीछे होंगे यार ये रिच के नीचे है ना शायद मुझे ऐसे लग रहा है।
और यार मुझे भी नहीं पता कब, क्यों और कैसे, लेकिन ये नेट फट जाता है और एक बंदा नोक हो गया तो यार अपने को टाइम मिल जाता है सामने आने का। क्योंकि जहां तक मुझे पता है यार, अगर मैं ऐसी कूदता ना उस खिड़की से, ये लोग हवा में ही पेटी बना देते। खैर यहाँ पे आ चुका हूं मैं, स्मोक वगैरह बना रहा हूँ क्योंकि हमेशा की तरह नब्बे प्रतिशत टाइम की तरह जोन अपने पे नहीं बनाए। खैर मैं इन बंदों को पेलने जा रहा हूं, आप तब तक लाइक के बटन को पेल दो, ऐसी तैसी कर दो। तो यार स्मोक बन चुके हैं, मैं रुक रुक के थक चुका हूं, तो टाइम है इन्हीं के पास जाके इन्हीं की पेटी बनाने का।
आया। ओ पी।
अब यहाँ पे खेलते टाइम ना मुझे तीन चीजें दिमाग में रखनी थी, अपनी पेटी नहीं बनने देना, अपने टीममेट की पेटी नहीं बनने देना, और ये जो भाई बगैर गन के भग रहे इनकी पेटी बनने नहीं देना। तो हाँ मैं अंदर घुसता हूँ, तीन बंदे होते, तीनों को पेल दिया गया है। और देखो मुझे नहीं पता ये चीटिंग है कि नहीं, है ना, मतलब मेरे ख्याल से बंदा गोली नहीं चला रहा था जहां तक मुझे पता है। तो हाँ अगर हम लोग मिल के इन्हें पेलते तो गलत होता, मुझे भी खुंदक आती, इसलिए मैंने भाई को पहले बोल दिया था कि भाई गन हटा लो और गोली मत चलाना। खैर अपन अकेले ही जाके सबको पेल देते तो, तो सही है यार, सीन बढ़िया हो जाते हैं। और देखो बंदा बोल रहा होता है कि भाई हमारी पेटी बना दो, मैं बोलता हूँ यार ऐसे कैसे भाई, इतने देर तक आपको जिंदा रखा है, बगैर चिकन दिए जान ही नहीं देंगे। तो अपन दोनों लोग जोन के बाहर जाते हैं, बाहर पेटी बनती है, मैं बोलता हूँ भाई को यार पेल दो यार, दो किल बढ़ेगी, केडी बढ़ेगी, दिक्कत किधर आ रही है, पेल दो कतई। लेकिन भाई बोलते हैं यार हमसे ना हो पाएगा, तो मैं बोलता हूँ यार हमसे भी ना हो पाएगा, हम जोन से बाहर जाते हैं और भाई को चिकन चुकन मिल जाता है और मजा टाइप आ गया यार। ट्वेंटी नाइन किल, तीस किल होते उस बंदे की अगर मैं पेटी बनाता, लेकिन यार कैसे कोई कैसे बना सकता है इतने मासूम बंदे की पेटी, है ना। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अगर आपने लाइक के बटन को अभी तक नीला नहीं किया तो यार यही टाइम है, यही मौका है। पेल के रख दो लाइक के बटन को, बिल्कुल नीला टैप कर दो। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो सब्सक्राइब करो, क्योंकि तुम्हारा भाई ऐसे गलत सीन, गलत गेम प्ले, गलत क्लच और सस्ती कमेंट्री करता रहता है, तो सब्सक्राइब करना मत भूलना।